आज आपके साथ हम ऐसी recipe शेयर करने वाले हैं जिसे गारंटी है ना कि इसे आप देखते ही तुरंत बनाएंगे, क्योंकि इतना ज़्यादा ये शानदार है और एकदम यूनिक recipe है ये। इस तरीके की recipe शायद ही आपने कभी बनाई होगी। तो chips तो आपने बहुत तरीके के बनाए होंगे, है ना। तो आज हम chips की ही recipe बनाने वाले हैं, लेकिन ये हम aloo ke chips नहीं बनाने वाले हैं। एकदम ट्रांसपेरेंट बहुत ही पतले chips बनकर तैयार होते हैं, जिसे आप साल भर भी स्टोर करके रखें बिल्कुल ख़राब नहीं होते हैं। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। वीडियो पसंद आएगी तो लाइक और शेयर कीजिएगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा और साथ ही बने बेल आइकॉन को भी प्रेस कीजिएगा, जिससे कि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल सके। तो यहाँ पर हमने लेना है एक कप साबूदाना। तो ये ढाई सौ ग्राम के जितना साबूदाना है वजन में देखेंगे तो आप कोई कटोरी या कप का मेज़रमेंट साथ ज़रूर करें। तो एक कप साबूदाने को एक बर्तन में डालेंगे और इसे हम दो से तीन बार हल्के हाथों से रगड़ कर साफ़ कर लेते हैं। इसको साफ़ करना काफ़ी ज़रूरी होता है, लेकिन बहुत ज़्यादा इसको रगड़ कर ना साफ़ करें वरना साबूदाना टूटने भी लगता है। तो चलिए साफ़ हो चुके हैं, ये पानी को हम हटा देते हैं। तो ये लीजिए, साबूदाने को तो हमने साफ़ कर लिया है। अब इसे हमें भिगोना होगा, तो इसमें हम एक कप साबूदाने के लिए एक कप पानी डालेंगे और इसको हम चार से पाँच घंटे के लिए फूलने के लिए रख देंगे। तो इसी कप से साबूदाना लिया था, तो इसी कप से हम पानी भी डालेंगे और अब इसको हम ढक देते हैं पाँच से छः घंटे के लिए, ताकि ये अच्छे से फूल जाए। आप चाहें तो इसको ओवरनाइट के लिए भी रख सकते हैं। तो ये लीजिए, छः घंटे हो चुके हैं और साबूदाना काफ़ी अच्छे से फूल चुका है। तो एक बार इसको चेक भी कर लेते हैं। ये देखिए, जब आप इसको हाथ से मैश करेंगे ना तो ईज़िली ये मैश हो रहा है, तो एकदम परफेक्ट है। तो अब हम चलते हैं नेक्स्ट स्टेप की तरफ। तो यहाँ पर हमने लेना है एक कप पानी। सारी चीज़ों का मेज़रमेंट आप ज़रूर ध्यान रख के बनाइएगा, तो आपके जो chips हैं बिल्कुल नहीं फटेंगे और सेम ऐसे ही एकदम अच्छे से बनेंगे वाइट। तो एक कप हमने यहाँ पे पानी डाल दिया है और यहाँ पर हमने लेना है एक मीडियम साइज़ की आलू, कच्ची आलू है ये, इसको हमने ग्रेट कर लेना है। तो जो बारीक वाला ग्रेटर होता है ना, उसी से आप इसको ग्रेट करिएगा। तो इसमें हमें कच्ची आलू का इस्तेमाल करना है और अभी हमने एक कप पानी डाला है, लेकिन पानी देखिए थोड़ा सा कम लग रहा है ना, आलू ज़्यादा लग रही है और पानी कम लग रहा है। तो इसमें पानी हम और डालते हैं। तो ये गया दूसरा कप, मतलब दूसरा फुल कप नहीं था, आप डेढ़ कप समझ सकते हैं। तो यहाँ पे हमने एक एक कच्चे आलू के लिए डेढ़ कप पानी डाला है और इसको हम थोड़ा सा उबलने देते हैं, मतलब दो से तीन मिनट इसको हम पकाएंगे, क्योंकि कच्ची आलू है, ग्रेट है तो बहुत ही जल्दी से कुक हो जाती है, ज़्यादा टाइम नहीं लगता है। बस बीच बीच में आप इसको चलाते रहें। इस recipe में हमें आलू का इस्तेमाल बहुत ज़्यादा नहीं करना है, सिर्फ हमने बाइंडिंग के लिए एक आलू डाले हैं। अगर आप इसको आलू नहीं डालना चाहते ना तो स्किप कर सकते हैं, आलूओं को बिना इसके भी बनाए जा सकते हैं ये। तो ये देखिए आलू काफ़ी अच्छे से कुक हो चुके हैं। तो अब इसमें जो हमने साबूदाने को भिगो कर रखा था ना, वो डाल देते हैं। काफ़ी अच्छे से फूल चुके हैं साबूदाना। तो साबूदाना को डालने के बाद हमें बहुत ज़्यादा देर नहीं पकाना है, और इसे केवल हम दो से ढाई मिनट ही पकाएंगे। इसमें ट्रांसपेरेंट साबूदाना दिखने की कोई ज़रूरत नहीं है क्योंकि साबूदाना काफ़ी पहले से फूला हुआ है। तो मेन हमें आलूओं को पकाना होता है। तो आलू हमारी पहले से ही कुक हो चुकी थी क्योंकि ग्रेट थी, तो साबूदाना को केवल दो से ढाई मिनट ही पकाएंगे बस। टेस्ट के अकॉर्डिंग इसमें हमने नमक डाल दिया है। अब इसको हम मिक्स कर देते हैं और बस इसी तरीके से इसको चलाते रहेंगे केवल दो से ढाई मिनट के लिए ही, ज़्यादा देर टाइम इसमें नहीं लगेगा। तो ये देखिए अब ये अच्छे से कुक हो चुके हैं। मतलब बहुत ज़्यादा साबूदाना को आपको कुक करने की भी ज़रूरत नहीं है। आप इसको अगर एक से दो मिनट भी पकाएंगे तो भी परफेक्ट है, क्योंकि मेन हमें आलू को पकाना होता है बस। तो चलिए अब हम गैस को बंद कर देते हैं, वरना ये बहुत ही ज़्यादा थिक हो जाएगा। तो गैस से हमने इसको नीचे उतार लिया है। इसको हम थोड़ा सा ठंडा करेंगे। उसके बाद हमने क्या करना है, एक लेना है मिक्सी का जार और इस जार में डालकर इसको हम पीस लेंगे। अब इसमें हम पानी या कुछ भी नहीं डालेंगे। तो पानी हमने एक आलू के लिए डेढ़ कप पानी इस्तेमाल किया है, तो उतना ही पानी आप इसमें डालें, एकदम परफेक्ट होता है। तो चलिए अब इसको हम पीस लेते हैं। एकदम इसका स्मूथ हमें पेस्ट बनाना है, इसमें बड़े टुकड़े बिल्कुल नहीं होने चाहिए। तो इसीलिए हमने इसको दो बार करके पीसा है थोड़ा थोड़ा, ताकि ये एकदम फाइन पेस्ट इसका बन जाए। ये देखिए, आप चाहें तो आप इसको छान भी सकते हैं अगर साबूदाना के कुछ चंक्स आपको नज़र आ रहे होंगे तो, लेकिन हमने इसको एकदम फाइन पीसा है। आप देख सकते हैं इसका टेक्सचर, कहीं से भी इसमें कुछ टुकड़े नहीं नज़र आ रहे होंगे। तो हमारा ये जो बैटर है एकदम परफेक्ट तैयार है। तो चलिए अब हम chips को बनाना स्टार्ट करते हैं। इसकी जो कंसिस्टेंसी है वो आप देख सकते हैं इस तरीके की होनी चाहिए। तो सारे मेज़रमेंट हमने आपको बताए हैं, उसी तरीके से आप बनाइएगा, एकदम ये प्रॉपर अच्छे से बनेगा। तो एक चम्मच लेंगे और उससे इस तरीके से हम थोड़ा थोड़ा सा बैटर गिराकर हल्के हाथों से फैलाएंगे। बहुत ज़्यादा मोटा करने की ज़रूरत नहीं है और बहुत ज़्यादा पतला भी मत कीजिएगा, क्योंकि ये जो साबूदाने के चिप्स होते हैं ना, ये सूखने के बाद बहुत ही पतले हो जाते हैं। तो आप इसको धूप में सुखाएंगे तो एक दिन में काफ़ी अच्छे से ये सूख जाते हैं। और इस chips को आप बनाकर साल भर के लिए स्टोर करके रखिए, ये बिल्कुल भी ख़राब नहीं होता है। बीच बीच में आप धूप दिखाते रहें। तो आप इसको व्रत में भी बना सकते हैं, जैसे नवरात्रि का व्रत होता है उसमें भी बनाकर आप रख लीजिए, पूरे नौ दिन आप इसको एंजॉय कर सकते हैं। तो है ना बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग और बहुत ही सिंपल recipe है ये। I hope आपको ज़रूर पसंद आएगा ये। तो सारे साबूदाने के चिप्स हमने बना लिए हैं। अब इसको हम सूखने देते हैं। तो साबूदाना हो या आलू हो, आप पापड़ या chips की बहुत सारी वीडियो हमने अपने चैनल पर अपलोड की हुई है बहुत अलग-अलग तरीके से, जो कि बहुत ज़्यादा सिंपल है। तो आप एक बार मेरे चैनल पर जाकर प्लीज़ चेकआउट ज़रूर कीजिएगा, आपको बहुत ज़्यादा पसंद आएगी, क्योंकि हम कोई ऐसी recipe नहीं शेयर करते हैं जो कि बहुत ज़्यादा मुश्किल हो। बहुत ही सिंपल तरीके से हम बनाते हैं जो आपको बहुत ही पसंद आएगा। तो ये लीजिए, सारे साबूदाने के चिप्स सूख चुके हैं, जो कि आप देख सकते हैं एकदम गोल और ट्रांसपेरेंट बने हुए हैं। काफ़ी अच्छे से सूखने के बाद ये पतले हो जाते हैं, जो कि आप देख रहे हैं ना कितने ज़्यादा ये सुंदर लग रहे हैं। तो आप सोचिए इतने पतले chips खाने में कितने ज़्यादा टेस्टी लगेंगे, वो भी साबूदाने के। जब इसको फ्राई करेंगे तो ये थोड़े से बड़े भी हो जाते हैं, तो बहुत ज़्यादा छोटे भी नहीं लगते हैं। तो साबूदाने की पापड़ तो आपने बहुत तरीके की बनाई होगी। एक बार साबूदाने का ये बहुत ही सिंपल सी recipe है chips की, इसको ज़रूर ट्राई कीजिएगा, आपको बहुत ज़्यादा पसंद आएगा।
अगर ट्राई करने के बाद आपको हमारी रेसिपीज़ पसंद आती हैं ना तो वीडियो को लाइक और शेयर और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। हम मिलते हैं एक नई recipe के साथ एक नए वीडियो में।